तो दोस्तों, इसके पहले के हमने बहुत सारे वीडियोस में Sexual Addiction के ऊपर वीडियो की है, जो आपने बहुत ज़्यादा लाइक की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर उस वीडियो को देख लीजिए। हमने एक और वीडियो भी किया था कैसे कंपल्सिव मास्टरबेशन की हैबिट से बाहर निकला जाए, वो भी वीडियो आप देख लीजिए। एक और वीडियो भी हमने किया था कि childhood trauma के क्या क्या एडल्ट में इफेक्ट्स होते हैं, और आज हमारा ये वीडियो उसी का एक एक्सटेंशन है कि childhood trauma का जो एक रिजल्ट एडल्टहुड में देखा गया, उसके अंदर Sexual Addiction एक बहुत बड़ा पार्ट देखा गया। बहुत सारी रिसर्चेस ने बताया है कि Sexual Addiction बहुत सारे लोगों में हुआ है। उनमें 75 टू 80 परसेंट जो लोग हैं वो वैसे लोग थे जिनके अंदर चाइल्डहुड के अंदर कोई ना कोई trauma था, और ये trauma बहुत बड़ा trauma नहीं था, वो छोटा trauma था जहाँ पे childhood neglect हो सकता है, पेरेंटिंग के अंदर इश्यूज हो सकते हैं, या पेरेंट्स का जो रिस्पॉन्स होता है वो बचपन में जैसा होना चाहिए वैसा नहीं था, या एक्सेप्टेंस नहीं था, तो उनके अंदर एक fear of abandonment पैदा हो गया है, जिसके साथ डील करने के लिए वो एडिक्शंस का शिकार हो जाते हैं। और ब्रेन के अंदर भी न्यूरोलॉजिकल लेवल्स पे बहुत सारे चेंजेस होते हैं, बहुत सारे एरियाज जो है श्रिंक हो जाते हैं, कुछ कुछ एरियाज है वो अच्छे से डेवलप नहीं हो पाते। इसलिए जो रिस्पॉन्स है कोई भी इशू को लेकर, कोई भी प्रॉब्लम को लेकर, वो रिस्पॉन्स जैसा होना चाहिए वैसा नहीं हो पाता। इसलिए इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं Sexual Addiction जो trauma से या childhood trauma से आता हो। दोस्तों, मेरा नाम है Gurpreet Singh, मैं एक Life Coach। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। कुछ कुछ एग्जाम्पल्स हो सकते हैं childhood trauma के जहां पर है पेरेंट्स है वो एडिक्वेट टाइम बच्चों को नहीं दे पाए, या, उन, या उनकी फीलिंग्स को वैलिडेट नहीं कर पाए, या उन्हें उनके बिहेवियर के लिए बहुत ज़्यादा रिप्रीमांड किया गया हो, उन्हें बताया गया हो कि वो गुड फॉर नथिंग है, या वो अच्छे नहीं है, या वो बहुत बुरे हैं, इस तरह से उनके साथ व्यवहार किया गया हो। बचपन में जो बच्चों ने पेरेंटल डेथ देखी हो या डाइवोर्स देखा हो, सेपरेशन देखा हो अपने पेरेंट्स का, उनके अंदर भी इस तरह की जो न्यूरोलॉजिकल चेंजेस है वो देखी गई है। जो जो बच्चों को बहुत ज़्यादा बचपन में डरा के रखा गया होता है और उन्हें कॉन्सिक्वेंस दिखाए जाते हैं कि ऐसा करोगे तो ऐसा होगा, बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली उनके साथ बिहेव किया गया हो, या चाइल्डहुड के अंदर उन्हें बहुत ज़्यादा मारा पीटा गया हो, उनके अंदर भी इस तरह के न्यूरोबायोलॉजिकल चेंजेस देखे जाते हैं। बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस रखना बच्चों के ऊपर, उनके हर एक चीज़ को कंट्रोल करना, या उन्हें अपने मन का कुछ भी नहीं करने देना, या बहुत ज़्यादा उनके साथ स्ट्रिक्ट रहना, किसी भी तरह से उनकी फ्रीडम को कर्ब करके रखना, या उनको अपने इमोशंस को व्यक्त करने से रोकना, या उस उन्हें किसी तरह से ही बिहेव करने के लिए ट्यून करना, बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर भी बच्चों के साथ पेरेंटिंग के दौरान हो सकती है जो trauma की शक्ल में बाहर आ सकती है। इन शॉर्ट, जब केयर गिवर्स ऑफ पेरेंट्स है अपनी जो इंटरनल फीलिंग्स है उन्हें चाइल्ड के ऊपर वो प्रोजेक्ट करने की कोशिश करते हैं, और चाइल्ड को एडल्ट होने के लिए एक्सपेक्ट किया जाता है, या चाइल्ड जब चाइल्डिश वे से बिहेव करता है या गलतियां करता है उसे बहुत बड़ी गलती करके बताया जाता है, उन्हें इंप्रूव करने का मौका नहीं मिलता, या उन्हें बताया नहीं जाता कि क्यों ये चीज़ गलती है और इसे क्यों नहीं करना चाहिए, बस उन्हें बोला जाता है कि ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट करती है चिल्ड्रन के अंदर।
अब इससे क्या होता है कि चिल्ड्रन को बहुत ज़्यादा एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क अंदर आ जाता है अपने खुद के एग्जिस्टेंस को लेकर या उनके खुद की वैल्यू को लेकर, जहाँ पे वो अपने आप को खुद डीवैल्यू करने लग जाते हैं या वो बाहर से जो फीडबैक आया उसे सही मानने लग जाते हैं या उन्हें कंफ्यूज हो जाता है कि क्या वो सही कर रहे हैं, क्या वो गलत कर रहे हैं। और इस वजह से बहुत ज़्यादा बार वो एग्रेसिव हो सकते हैं, उन्हें अपने इमोशंस को व्यक्त करना नहीं आता है और बहुत ज़्यादा रेज और पैनिक की बिहेवियर भी देखा गया है। बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट ने रिसर्च की जब वो एडल्ट्स की काउंसलिंग कर रहे थे Sexual Addiction से रिलेटेड, और जब उनके चाइल्डहुड के बारे में इंक्वायर किया गया और उनसे पूछा गया कि आपका चाइल्डहुड कैसा था, तो मैक्सिमम लोगों ने यही रिप्लाई किया कि चाइल्डहुड बहुत अच्छा था, उन्हें फूड, क्लोथिंग, शेल्टर सारी चीज़ें अच्छे से मिली है, प्रोवाइड किया गया है। पर बहुत से कम लोग ही ऐसे हैं जो इमोशनल चीज़ के साथ कनेक्ट कर पाए या जो इमोशनल चीज़ें उनकी चाइल्डहुड में मिसिंग थी वो उनकी तरफ अपना अटेंशन लेके भी नहीं जा पाए, क्योंकि शायद वो उनके लिए इतना इररिलेवेंट बना दी गई थी कि अब उन्हें लगता है कि शायद वो बेसिक नेसेसिटी नहीं है और बेसिक नेसेसिटी तो सिर्फ मटेरियलिस्टिक चीज़ प्रोवाइड करने की होती है। अब हर एक पर्सन जिसको childhood trauma हुआ है, ज़रूरी नहीं कि उसको Sexual Addiction होगा ही, पर जितने भी लोग हैं जो सेक्सुअली एडिक्ट हुए हैं उनके साथ जब रिसर्च हुई तो पता लगाया गया कि बहुत सारे उसमें से लोग थे जिनके साथ कोई ना कोई childhood trauma हुआ है। सिर्फ ऐसा childhood trauma नहीं कि उनके साथ बुलिंग हुई है या सेक्सुअल अब्यूज ही हुआ है, बट पेरेंटल निग्लेक्ट के साथ और पेरेंट्स का जो उनकी तरफ रवैया था या किस तरह से पेरेंट ने उनकी परवरिश की या उनके फीलिंग्स को वैलिडेट किया या नहीं किया, इसके साथ भी बहुत सारे लोगों का Sexual Addiction एसोसिएटेड मिला। बहुत सारे एडल्ट्स के अंदर जब भी उनके childhood trauma का जो रिजल्ट है वो एडल्टहुड में देखा गया है तो उनके अंदर जो इंक्रीज एनजाइटी है और ये एनजाइटी को केटर करने के लिए या इसको रिजॉल्व करने के लिए जो इमीडिएट उनके सामने एक ऑप्शन था वो था ग्रेटिफिकेशन या प्लेजर का था, और वो प्लेजर उन्हें वो तरह का जो कनेक्ट है वो भी प्रोवाइड करता था, साथ ही साथ उनकी फीलिंग्स वैलिडेट भी होती थी, क्योंकि जो उनका अबंडनमेंट का फियर है वो भी उस पर्सन के रहते उन्हें कम होता नजर आता था, तो इसलिए वो दूसरे पर्सन की तरफ ज़्यादा ड्रॉन होने लग गए। और इसके साथ ही साथ बार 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 उनके अंदर एक इतना बड़ा क्वेश्चन मार्क है उनके खुद के एग्जिस्टेंस को लेके कि आर दे गुड इनफ, इसको लेकर कि वो एक पर्सन पर नहीं रुकते, वो मल्टीपल पार्टनर्स पे हॉप करते रहते हैं, सेक्सुअली एडिक्ट हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये पर्सन ने तो शायद इस वजह से उन्हें एक्सेप्ट किया, भी उन्हें एक और बार ट्राई करना चाहिए किसी और पर्सन के साथ। जितना ज़्यादा वैलिडेशन बाहर से उनको मिलता है उतना उनका टेम्परेरीली कॉन्फिडेंस है वो जो बूस्ट होता है, और बार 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 जो उनके अंदर जो एक वॉइड पैदा हो गया था बचपन से रिलेटेड वो पूरा करने की वो कोशिश कर रहे हैं, बट अल्टीमेटली वो कहीं पर भी जाकर रुक नहीं पाते। बहुत सारी एम आर आईज कंडक्ट की गई उन लोगों की जो एडल्ट होके सेक्सुअल एडिक्ट्स है और जिनके चाइल्डहुड में भी trauma था, वहाँ पे एक कॉमन चीज़ पाई गई है कि उनका जो अमिगडला था वो पूरी तरह से डेवलप नहीं हुआ था, जो इमोशनल रेगुलेशन का सेंटर है, फियर से रिलेटेड है, और वो छोटी छोटी बात पे भी बहुत जल्दी ट्रिगर हो जाते थे, या जो उनका प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स है उसके डेवलपमेंट के ऊपर इश्यूज देखे गए हैं चाइल्डहुड से लेकर एडल्टहुड तक। साथ ही साथ ऐसे लोगों के ब्रेन के अंदर जो ग्रे मैटर है वो थोड़ा सा कम देखा गया है, और जो grey matter, high grey matter associated है बेटर इमोशनल इंटेलिजेंस के साथ, तो इस तरह की जो ब्रेन लेवल पे भी चेंजेस है वो देखी गई है जो trauma इंड्यूस कर सकता है। कुछ लोगों के लिए ड्रग्स है, अल्कोहल है, Sexual Addiction है, ये एक टेम्प्ररी आउटलेट का काम करता है, टेम्प्ररी हाई का काम करता है, जो उनके रियल लाइफ इश्यूज़ को, टेम्प्ररी जो वॉइड को है वो कवर अप करने के लिए हेल्प करता है, बट लॉन्ग रन में जो ये एडिक्शन है उनकी लाइफ्स को स्पॉइल ही करता है। हम सभी को पता है कि जितने भी एडिक्टिव सब्सटेंसेस है और जितनी भी एक्टिविटीज़ है जो प्लेजर के साथ एसोसिएटेड है, वहाँ पे ब्रेन पे डोपामिन नामक केमिकल रिलीज़ होता है और वही जो डोज है जो डोपामिन की मात्रा को रिलीज़ करने के लिए रिस्पॉन्सिबल था, वो नेक्स्ट टाइम में उतना डोज आपको वो डोपामिन का रिलीज़ नहीं दे पाता। इसलिए पर्सन को एडिक्शन होता है, कंपल्शंस होते हैं, कंपल्सिव बिहेवियर होता है, कंपल्सिव मास्टरबेशन होता है, कंपल्सिव Sexual Addiction होता है या बहुत ज़्यादा सब्सटेंस अब्यूज़ होता है, क्योंकि जितना लेवल ऑफ प्लेजर उन्हें डोपामिन का रिलीज़ दे रहा था वो उतना एडिक्वेट नहीं है और जितना वो बढ़ाते चले जाते हैं उतनी उनकी नीड बढ़ती जाती है और एक विशियस सर्कल के अंदर वो फंस के रह जाते हैं। हमने इससे पहले एक वीडियो किया inner child healing या इनर चाइल्ड वुंड्स के ऊपर है। बहुत सारे लोग जिनका इनर चाइल्ड अनहील्ड है उनके साथ भी जो Sexual Addiction बहुत सारा देखा गया है। कॉन्स्टेंटली बाहर से अप्रूवल और वैलिडेशन की जो नीड है बार बार उनके रिलेशनशिप्स की तरफ उनको ड्रॉ करती है। एक रिलेशनशिप में वो अपने आप को वैलिडेट नहीं कर पाते, इसलिए शायद मल्टीपल रिलेशनशिप में पढ़ के वो अपने आप को ये वैलिडेट स्टैम्प करते हैं कि they are good enough, और इसके लिए ये जो विशियस सर्कल है वो ख़त्म नहीं हो पाता। तो अगर आपको या किसी और को आपके पहचान के किसी को भी ऐसा Sexual Addiction है या कोई और एडिक्टिव डिसऑर्डर है और वो childhood trauma से आ रहा है, ज़रूर आपको एक साइकोलॉजिस्ट को मिलना चाहिए, काउंसलर को मिलना चाहिए और अपने इनर चाइल्डहुड के वुंड्स को हील करने के बारे में सोचना चाहिए। तो दोस्तों ये वीडियो था इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और देखते रहिए Life Coach.